आजकल इंटरनेट में एक नया चलन है जहां लोग आपसे कपड़े उतरवाते हैं और आपको बर्बाद कर देते हैं। नमस्कार, मैं हूं गजम अरुणाचल इंडिया से। ये आपसे कहते हैं आप अपने कपड़े उतारो और आपकी जिंदगी बर्बाद। जी हाँ, जुर्म की दुनिया की दास्तां की कोई सीमा ही नहीं है और इस फिरौती का तो कोई तोड़ भी नहीं है। लेकिन फिर भी अगर आप मेरे इस मैसेज को समझकर जरा सतर्क हो जाते हैं तो आप इन खतरों से बच सकते हो। दोस्तों, आपने लूट सुनी होगी, डकैती सुनी होगी, फिरौती Sextortion सुना होगा, लेकिन यह मुद्दा इन सबसे जरा हटकर है। या सामने वाले आपसे कहते हैं हम आपके लिए कपड़े उतारेंगे, आप भी हमारे लिए उतारो और आपकी जिंदगी बर्बाद। जी हाँ, यह आपसे फिरौती वसूलने का एक नया तरीका है जिसे कहते हैं Sextortion. आज की वीडियो Sextortion पर आधारित है और इस वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा, दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। साथ ही वीडियो को पसंद करते हैं तो लाइक तो ज़रूर कर दीजिएगा ही। अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। और मैं फिर से रिक्वेस्ट करता हूं दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज मैं आपको देने जा रहा हूँ। दरअसल मैं आपको अपने एक्सपीरियंस, अपना तजुर्बा यहाँ शेयर करने जा रहा हूँ, जहाँ Sextortion का मैं भी टारगेट रह चुका हूँ। आप में से कई भी इसके टारगेट रह चुके होंगे। आपने रियलाइज़ किया है कि नहीं वो तो पता नहीं, लेकिन आगे अगर वीडियो को देखेंगे तो शायद आप रियलाइज़ करें कि हाँ मेरे साथ भी ऐसा हुआ है। तो चलिए मैं अपना एक्सपीरियंस आपको बता रहा हूँ। दरअसल Sextortion अभी एक ऐसा जाल है जहाँ पर लोगों को फांसा जाता है, लोगों की Nude तस्वीरें किसी न किसी तरीके से वे वसूलते हैं और उसे बाद में blackmail करते हैं, उसे कुछ और चीज़ करने के लिए या फिर उससे पैसे वसूलने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप Social media में हैं, जैसे कि मैंने कहा, तो आपको सतर्क, बहुत ज़्यादा सतर्क रहना होगा। अगर अभी तक खास करके आप फेसबुक में हैं या फिर इंस्टाग्राम, टेलीग्राम कहीं भी हैं, अगर आप अभी भी वहाँ पर Social media में एक्टिव हैं तो कभी ना कभी इसका शिकार तो आप ज़रूर होंगे, या जैसे कि मैंने कहा आप में से कई हो भी चुके होंगे। अब मेरी कहानी कुछ इस तरह है कि मुझे इन सब बातों की खबर बहुत पहले से लग चुकी थी, मुझे पता था क्या होता है। तो दरअसल इसे एक्सपीरियंस करने के लिए जो मुझे मौका मिला, उस मौके का मैंने भरपूर फ़ायदा उठाया और आपके साथ मैं ये मैसेज शेयर कर रहा हूँ। ये जो sextortionist हैं, ये जो Sextortion के जो लोग होते हैं, ये आपसे पहले फेसबुक या इंस्टाग्राम या किसी भी Social media में आपसे दोस्ती कर लेते हैं। फिर याद रखिए, फ्रेंड रिक्वेस्ट भी वही भेजते हैं और जो प्रोफाइल पिक्चर्स होते हैं, जो तस्वीरें होते हैं, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत तस्वीरें होते हैं और उन तस्वीरों को देखकर कोई भी उनसे दोस्ती कर लेते हैं और बहुत आसानी से फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट भी कर लेते हैं। और अगर एक्सेप्ट भी नहीं करे तो वो अपने फ्रेंड रिक्वेस्ट वापस भी नहीं लेते, वहीं पर रख देते हैं। कई दिनों तक अटके रहने के बाद मजबूरन आपको किसी न किसी तरीके से शायद उन पर तरस आ जाए, जैसे आपके इमोशनली आप उन पर थोड़े से आप उन पर फिदा हो जाए और आप उनमें एक्सेप्ट कर देते हैं। चेहरा भी जैसे कि मैंने बताया बहुत खूबसूरत होते हैं। तो फिर फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करते ही ये आपसे दोस्ती बढ़ाने की फटाफट कोशिश करते हैं। ये आपको hi hello how are you वगैरह वगैरह जैसे मैसेज कई बार भेजेंगे। अगर आप रिस्पॉन्ड भी नहीं करेंगे तब भी ये आपको भेजते रहेंगे। फिर मजबूरन आपको रिस्पॉन्ड करनी पड़ती है एक दिन, और फिर आपके रिस्पॉन्ड करते ही ये आपसे आपका व्हाट्सअप नंबर मांगेंगे और फिर आपसे कहेंगे कि वीडियो चैटिंग करते हैं। हो सकता है कि आपसे कहे कि हम मैसेंजर पर ही वीडियो चैट करें, और वहाँ आपकी नज़दीकी आप पाते ही ये आपसे आपके पर्सनल information भी गैदर करते हैं। आप कहाँ से हैं, किस लोकेशन से हैं वगैरह, आपकी जानकारी हासिल करने के बाद आपको वीडियो चैटिंग के लिए इनवाइट करने के बाद ये आपके लिए एक ऐसे जाल रचते हैं जहाँ आप फंस जाते हैं। मुझे भी फंसाने की कोशिश की गई थी, लेकिन क्योंकि आप जानते हैं मैं काफ़ी स्मार्ट हूँ, मजाक कर रहा हूँ, मतलब थोड़ा सतर्क रहता हूँ, इसीलिए थोड़ा सा मैं भी बच गया और आप लोग भी सतर्क रहेंगे, इसीलिए ये वीडियो मैं आपके लिए बना रहा हूँ। देखिए, उन लोगों ने चैटिंग की, मुझसे मेरा व्हाट्सअप नंबर तक ले लिया। अभी आप सोचेंगे कि इन्होंने व्हाट्सअप नंबर क्यों दिया। दरअसल मैं इतना बेवकूफ़ तो हूँ नहीं, है कि नहीं, और अभी तो क्योंकि Social media में काफ़ी एक्टिव रहता हूँ तो इन सब चीज़ों का पता भी है मुझे। तो मैंने जानबूझकर अपना व्हाट्सअप नंबर भी शेयर किया था, क्योंकि इन चीज़ों को मैंने सुन रखी थी और इनके ख़िलाफ़ मैंने इंटरनेट से काफ़ी सर्फिंग करके इनकी एक्टिविटीज़ के बारे में मैंने काफ़ी पता भी कर लिया था। तो इसीलिए बस मैं प्रैक्टिकली देखना चाहता था कि ये लोग करते क्या हैं और कैसे करते हैं। तो जहाँ तक मैंने बताई, वहाँ चैटिंग करने के बाद हेलो how are you मुझ तक आई, उसके बाद मुझसे मेरा व्हाट्सएप नंबर मांगा गया, मैंने शेयर किया और उन लोगों ने एक मैसेज भेजा। उस मैसेज तक उनकी कहानी मेरे लिए लिखी हुई थी। अब वहाँ से मैसेज आने के बाद वहाँ से मेरी कहानी उनके लिए शुरू हो जाती है, क्योंकि मुझे पहले से पता था, जैसे कि मैंने कहा। फिर वहाँ से मुझे Nude वीडियो चैटिंग के लिए एक ऑफर आया मेरे व्हाट्सएप नंबर पर, और क्योंकि मुझे पता था and I those things actually didn't shock me at all, मुझे शॉक नहीं हुआ क्योंकि I knew कि ये सब चीज़ें होने वाली हैं, तो मैं रेडी था and I accepted. And then उन्होंने कहा कि Nude वीडियो चैट करनी है, तो uh, मैंने कहा ठीक है करो। फिर वहाँ से उन लोगों ने कहा, that particular person ने मुझसे कहा मेरे उस व्हाट्सएप वीडियो को ऑन करो, मैंने ऑन कर दिया। फिर वहाँ से सचमुच एक खूबसूरत लड़की अपनी Nude बॉडी दिखा रही है, लेकिन with a little bit of curious observation आपको पता चल जाता है कि वो वीडियो जो है प्री रिकॉर्डेड है, वो लाइव नहीं है, प्री रिकॉर्डेड है। और तो और वे लोग ऑडियो को भी म्यूट कर देते हैं। तो मुझे पता चल गया कि ये प्री रिकॉर्डेड वीडियो है, तो मुझे उनका फर्स्ट से पता चल गया। उसके बाद मैंने कहा तो फिर आप अनम्यूट करो ऑडियो को। फिर उन लोगों ने कहा, उस पर्टिकुलर गैंग के मेंबर्स ने कहा कि हम नहीं कर सकते क्योंकि हमारे घर वाले हमारे आवाज़ सुन लेंगे।
तो मैंने कहा ठीक है, आवाज़ नहीं करते, मैं इशारा करता हूँ, आप इशारा कीजिए, इशारा में बात करते हैं, because I wanted to know actually if they come on live. तो उन लोगों ने कहा कि हम ये भी नहीं कर सकते, टोटली मना कर दिया। तो मुझे अच्छी तरह भी पूरी पुख्ते तरीके से पता चल गया कि ये वीडियो प्री रिकॉर्डेड है और कोई इसे मॉनिटर कर रहा है और वहाँ का कैमरा ऑन है। अभी अगला मैसेज था उनका, Nude वीडियो, उस लड़की का Nude वीडियो दिखाने के बाद अगला मैसेज था, आप भी अपना, आई मीन मैं भी Nude, Nude हो जाऊं। तो थोड़ा और मज़ा लेने के लिए, आई मीन मज़ा उस, उस लड़की का मज़ा नहीं, उस वीडियो का मज़ा नहीं, उस इंसान की बेवकूफ़ी का मज़ा लेने के लिए मैंने और थोड़ी चैटिंग की उससे। तो उन्होंने और बार बार मुझसे कहा आप भी कपड़े उतारो, कपड़े उतारो। फिर मैंने लास्ट में उनसे कह दिया यू आर फेक, आप लाइव नहीं हो, आप प्री रिकॉर्डेड वीडियो दिखा रहे हो, ऐसा क्यों करते हो। फिर उस इंसान ने मुझसे चैटिंग करना बंद कर दिया। देखिए, किसी के साथ भी हो सकता है, हम में से सबको लगता है कि ये मेरे साथ नहीं हो सकता, और ऐसा सोचना गलत है, बिल्कुल गलत है। देखिए, ये मेरे ख्याल से ये जो लोग हैं ये Sextortion के बहुत बड़े रैकेट के मेंबर्स हैं और यही मेंबर्स बहुत एक्टिवली काम करते हैं और लेस इन्फॉर्म्ड लोगों को फांसते हैं। और ये जो लड़कियां जिनकी वीडियो का इस्तेमाल किया जा रहा है, मेरे ख्याल से इन्हें भी इसी तरह फंसाए गए हैं, या फिर हो सकता है वे पैसे के लिए कर रहे हों, या फिर हो सकता है कि ये खुद इस Sextortion रैकेट के मेंबर हों। चाहे जो कोई भी हो, ये हमारे लिए खतरा है। और मेरे हिसाब से यूथ्स को इस वीडियो को, जो वीडियो मैं बना रहा हूँ, इसे ज़्यादा से ज़्यादा देखना चाहिए, क्योंकि जो फिसलने की जो उम्र है वो आपकी उम्र है। आपको थोड़ा सा और ज़्यादा सतर्क रहना है। कहीं भावनाओं में बह गए, आपके नंगे वंगे हो गए और आपकी तस्वीर इंटरनेट वगैरह में बाद में आ गए तो बहुत गड़बड़ हो जाएगी। और बड़ों को भी सतर्क रहना ज़रूरी है, क्योंकि लोग कहते हैं ना, मैन बिकम्स नोटी आफ्टर फोर्टी। तो आफ्टर फोर्टी के लोग भी ज़रा सतर्क रहिए, अपने भावनाओं को ज़रा सा काबू में रखिएगा, क्योंकि अगर आप फिसल गए तो कहीं ऐसा ना हो कि आप अपनी तस्वीरें इंटरनेट पर ही देख रहे हो। देखिए, वो लोग क्या करते हैं, जहाँ तक मेरा ऑब्जर्वेशन और मेरा रिसर्च कहता है, वो लोग क्या कहते हैं, अ, वे आपकी वीडियो, वो आपको Nude वीडियो दिखाते हैं, आपको लगता है, लेस इन्फॉर्म लोगों को लगता है कि ये Nude वीडियो सचमुच एक लड़की दिखा रही है, और भावनाओं में बहकर वे भी अपने मतलब कोई इंटीमेट कोई, कोई चीज़ वगैरह दिखा देते हैं। तो, अ, उस वीडियो की रिकॉर्डिंग उस तरफ हो रही होती है, ठीक है, आपकी वीडियो की रिकॉर्डिंग उस तरफ हो रही होती है। फिर रिकॉर्डिंग होने के बाद वे आपको, अ, फिर, अ, आफ्टर डिस्कनेक्टिंग द वीडियो वे आपसे दोबारा कांटेक्ट भी नहीं करेंगे, कुछ दिन आपको रखेंगे। फिर एक दिन अचानक, क्योंकि आपने, अपने, अ, आपने अपना व्हाट्सएप नंबर शेयर कर दिया और आपका फेसबुक अकाउंट तो है ही उनके पास, या फिर कोई भी अकाउंट तो है ही उनके पास जिसके थ्रू, अ, आपसे उन लोगों ने कांटेक्ट किया था, तो वो उस अकाउंट पर वे एक मैसेज भेज देते हैं आपकी वीडियो का। तो आपके पर्सनल अकाउंट में भेजेंगे और कहेंगे कि ये वीडियो हमारे पास है, अगर आप नहीं चाहते कि ये वायरल हो जाए, है ना, ये वायरल हो जाए, तो फिर आपको इस पार्टिकुलर अकाउंट नंबर पर पैसा डालना है। और आपको एक अकाउंट नंबर भी बाकायदा भेज देते हैं। आप डर कर उस अकाउंट में पैसा पैसा डाल देते हैं और उसके बाद क्या होता है ये तो आपको पता ही है। तो मेरे हिसाब से इसके अलावा इस वीडियो के दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। या तो और ज़्यादा लोगों को फांसने के लिए आपकी वीडियो का इस्तेमाल वे कर सकते हैं, या फिर इसका और एक तरीका है पैसा कमाने का, इस वीडियो को वे ऐसे किसी इंटरनेट के वेबसाइट में डाल देते हैं जहां से उनकी अच्छी खासी आमदनी होती है। तो किसी भी सूरत में you are sextorted, तो यही है sextortion. तो आपको बेसिकली blackmail की जाती है। देखिए, फिल्मों में भी देखा है और कई बार सुना भी है कि लोगों को फिरौती के लिए किडनैप की जाती है, फिर बाद में रैंसम लेकर उन्हें रिलीज़ किया जाता है, तो वगैरह ये सब सारी चीज़ें थी। आजकल जो फिजिकल किडनैपिंग है उससे हटकर लोग अभी इंटरनेट पे आ गए हैं। अभी हाल ही में स्वीडन और यूएसए में जो हैकिंग हुई थी, आर एवल नामक एक स्पाईवेयर ने, एक मेलवेयर ने अटैक किया था और उसका सिस्टम पूरा हैक हो गया था। अभी जो अभी भारत में भी चल रहा है जो स्पाईवेयर, जो पेगासस स्पाईवेयर है वगैरह वगैरह, ये सब चीज़ें आपके फ़ोन वगैरह को हैक कर लेते हैं। और ये सारी इंटरनेट की जो जुर्म है, जो जुर्म की दास्तां है, ये बहुत लंबी दास्तां है। और वैसे बड़े बड़े स्पाईवेयर वगैरह हम जैसे आम लोगों को इतना असर तो नहीं करेगी क्योंकि हमसे उनका कोई ज़्यादा काम भी नहीं है, लेकिन ऐसे लोग जो अभी मैं बता रहा हूँ, जो sextortion करते हैं, जो blackmail करते हैं, ऐसे लोगों का शिकार हम जैसे आम लोग बड़ी आसानी से बन जाते हैं। तो सतर्क रहिएगा और अपनों को भी सतर्क रहने के लिए कहिएगा। खास करके मैं फिर से बता रहा हूँ, यूथ्स खास करके बहुत ही उनको सतर्क रहने की ज़रूरत है, क्योंकि उनके फिसलने की उम्र अभी बहुत ज़्यादा है। और जैसे मैं फिर कह रहा हूँ, हम बड़ों को भी थोड़ा सा सतर्क रहना है, because man becomes naughty after forty. तो इसी सतर्कता को आपके साथ में बांटते हुए आज की वीडियो यहीं पर समाप्त करता हूं। अगली वीडियो में किसी और एक इंटरनेट ठगी का दास्तां मैं आपके साथ आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, आपके सामने लाऊंगा। तो आज की वीडियो को यहीं पर रोकते हैं। जय हिंद।